हमारे मन में कोई घटा और भाग नहीं होता, सिर्फ जोड और गुणा होता है। मैं नकारात्मक विचारों को हटा कर सिर्फ सकारात्मक विचार रखूंगा, आपको शुबकाम ना हैं पर ये नहीं हो पाएगा। आपको बस थोड़ा ध्यान देना होगा कि ये काम कैसे करता है। आप देखेंगे कि आप जो हैं और जो आपने एक अठा किया है उसमें फर्क है। देखिए, जिस तरह ये सवाल पूछा गया है और जैसे इसका आम तोर पर उतर दिया जाता है, उससे लोग सोचते हैं कि नकारात्मक और सकारात्मक विचार जैसा कुछ होता है, वे नकारात्मक विचारों को हटा कर सिर्फ सकारात्मक विचार रखना चाते हैं। ऐसे लोगों से मैं बस 10-15 सेकंड का एक प्रयोग करने को कहूंगा। वे जबरदस्ती अपने मन से एक विचार हटाएं। जैसे अगले 10 सेकंड तक बंदर के बारे में मत सोचिए। बंदर का विचार न करने की कोशिश करें। आप देखेंगे कि आप बंदरों से भरे हुए हैं। तो मैं कह रहा हूँ कि ये आपके मन का स्वभाव है। क्योंकि इस मन में तीनों पेडल रेस बढ़ाने वाले हैं। ब्रेक या कलच नहीं हैं। आप जो भी दबाएंगे ये और तेज भागेगा। ऐसे मन के होते हुए नैतिक और धार्मिक शिक्षकों ने सिखाया है कि बुरी चीजों के बारे में मत सोचो। तब से वे हमेशा यही करने लगे। आप मन को ऐसे बिलकुल नहीं संभाल सकते। इसके लिए आत्मग्यान जरूरी नहीं है। अगर आप दो मिनिट आँखे बंद करें तो आप जान जाएंगे कि आप इस मन के साथ कोई जबरदस्ती नहीं कर सकते। तो मैं बुरे विचार हटाना चाहता हूँ इस दिशा में कभी मत जाहिए। क्योंकि आप जो हटाना चाहेंगे वो आपका गुण बन जाएगा। वो हमेशा हवी रहेगा। तो मुझे क्या करना चाहिए। बात ये है कि मन की बुन्यादी प्रक्रिया को समझे बिना। क्योंकि अमारा मन, इंसानी मन, धर्ती का सबसे जटल कम्प्यूटर है। सभी सूपर कम्प्यूटर्स भी इसी से निकले हैं। अब ऐसा है तो क्या ये ज़रूरी नहीं है कि हम इसके काम करने का तरीका समझें। अगर आप मुझसे पूछें तो इसका एक सरल पहलू ये है कि हमारे मन में कोई घटा और भाग नहीं होता, सिर्फ जोड और गुणा होता है। अगर आप इससे कुछ हटाना चाहेंगे तो ये कहेगा एक और। अगर आप बहुत जोर देंगे तो ये कई गुणा हो जाएगा। ऐसे मन में आप अच्छा और बुरा पहचान कर उन्हें हटाने की कोशिश मत कीजे। सबसे पहले हमें ये समझना होगा। कि आपका ये मन और शरीर आपकी सेवा के लिए ही है। आपका जीवन महत्वपून है, शरीर और मन वे साधन है जिने हमारी सेवा करनी चाहिए। अगर आप किसी गाड़ी में बैठें तो उसे वहीं जाना चाहिए जहां आप जाना चाहते हैं। अगर वो अपने हिसाब से चलने लगे तो उसका फाइदा क्या है? वो सिर्फ परिशानी होगी। फिलहाल दुर्भाग्य से ज्यादतर मनुष्य, इंसानी मन की इस शांदार संभावना को एक परिशानी, एक समस्या की तरह अनुभव कर रही हैं। ये आपके पास मौजूद सबसे सुन्दर चीज है, बस आपको इसके काम करने के तरीके पर थोड़ा ध्यान दीना होगा, सबसे पहले यही करना होगा। इसी कारण हम एक सरल सी चीज इशा क्रिया लेकर आए, ये आपको आपकी शारीरिक और मानसिक प्रक्रिया से अलग करने के लिए है। पर आँखें बंद कर लेने पर आपका अस्तित्व खो नहीं जाता, आपका अस्तित्व तब भी होता है। तो अपने विचारों और भावनाओं से परे भी आप मौजूद हैं। अपका अस्तित्व खो नहीं जीवत हैं, बस यही है। मैं क्या सोच रहा हूँ, आपका सोच रहें, ये महत्वपून नहीं है। हमें समय जिन्दा हैं, यही महत्वपून हैं। तो यह महत्वपून हैं कि आप अपने भीतर बुनियादी जीवंतता पर ध्यान केंद्रित करें। तब आप देखेंगे कि आप और आपकी विचार प्रक्रिया के बीच एक दूरी आ गई है। अपनी मानसिक प्रक्रिया और शारिरिक प्रक्रिया से दूरी बना लेना यही कश्टों का अंत है। अच्छे विचार रखूंगा। मेरी शुपकामनाएं पर यह नहीं हुपाएगा। 100% यह काम नहीं करने वाला। क्योंकि कोई विचार हटा नहीं सकता, उन्हें कुछ समय तक टाला जा सकता है। तो जब बुरे विचार आता हैं, आप कहें राम राम, शिव शिव जो भी आप कहें, पर यह सिर्फ उनसे बचना हुआ, वो चले नहीं जाते। जिस पहला आप उन्हें रोकते हैं, वे बड़ी ताकत से फिर आएंगे, वरना वे आपके सपनों में वापस आ जाएंगे, तो यह बहुत महत्वपून है। सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपका गुसा, नाराजगी, आपका जो डर है, जो भी नकारात्मक्ता आप पैदा करते हैं, आम तोर पर नाराजगी और गुसा हमेशा किसी दूसरे की ओर होते हैं, पर हमें समझना होगा कि यह जहर हम खुद पी रहे हैं और दूसरे के मरने की उमीद कर रहे हैं सौभागे से जीवन ऐसे काम नहीं करता अगर मैं जहर पीता हूं तो मैं मरूंगा मेरे जहर पीने पर आप नहीं मरेंगे तो हमें ये समझना होगा जहर से मेरा मतलब है आज आप इसकी जांच करा सकते हैं फिलहाल आपका खून कैसा है फिर पांच मिनट तेज गुस्सा करें और अपने खून की जांच कराएं उसमें कई नकार आत्मक तत्व होंगे आप वाकई खुद को जहर दे रहे हैं तो क्या आप जहर पीना चाहते हैं बिल्कुल नहीं अब मैं क्या करूँ शायद जीवत होने की अनुभूती आप कितने समवेदन शील या बोध पाने की काबलियत रखते हैं उसी के हिसाब से कुछ चीजें शरीर की कोई समवेदना आपकी सांसें दिल की धड़कन या कुछ और कुछ ऐसा लें जो आपको जीवन का संकेत देता हो बस उस पर कुछ समय तक ध्यान दीजे धीरे धीरे आप देखेंगे कि आप और आपने जो एकठा किया है उनमें एक दूरी आ गई है एकठा की गई चीजें हैं आपकी शारीरिक प्रक्रिया और मानसिक संभावना या फिर मानसिक अस्त विवस्त दा